नमस्कार सभी को, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज के वीडियो में अपन देखने वाले हैं हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है, जो कि बहुविकल्पीय हैं। इसका पार्ट टू है, पार्ट वन अपन पहले ही देख चुके हैं। इसमें तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। और पार्ट वन आपने नहीं देखा तो उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। तो कवि वचन सुधा के संपादक थे, तो यहाँ पे बालकृष्ण भट्ट और भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, बद्री नारायण चौधरी, प्रेमघन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो है बी वाला बिल्कुल सही है, भारतेंदु हरिश्चंद्र वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन क्रमांक दो, निम्नलिखित में से कौन सा हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास नहीं है, पूछ रहा है, ठीक है। तो चारुचंद्र लेख, उसके बाद पुनर्वा और अनामदास का पोथा, टटकी खोज। तो इसमें हमारा ऑप्शन डी वाला ही राइट है, टटकी खोज। अगला क्वेश्चन देखेंगे तीसरा, चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त नाटक के लेखक हैं। यहाँ लेखक पूछ रहा है राम कुमार वर्मा जी, उसके बाद लक्ष्मी नारायण मिश्र और जयशंकर प्रसाद, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इसमें ऑप्शन हमारा सी वाला राइट है, ठीक है, जयशंकर प्रसाद, ठीक है। चंद्रगुप्त नाटक के जो लेखक हैं वो जयशंकर प्रसाद हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है। अगला देखेंगे, रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। तो रानी केतकी के लेखक पूछ रहा है, तो यहाँ पे दिया है राम प्रसाद निरंजनी और लल्लू लाल, सदल मिश्र, और इसके बाद नीचे एक ऑप्शन और है ईसा अल्लाह खां, ठीक है, ये वाला। तो इसमें डी वाला ऑप्शन ही राइट है, ठीक है, ईसा अल्लाह खां, रानी केतकी के कहानी के लेखक ईसा अल्लाह खां हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्रमांक पाँच, इसमें दिया है मैला आंचल, है ना, मैला आंचल किसका उपन्यास है? तो यहाँ वृंदावन दिए हुए हैं, वृंदावन लाल वर्मा जी, भगवती शरण वर्मा और फणीश्वरनाथ रेणु जी, मुंशी प्रेमचंद, ठीक है। तो इसमें हमारा ऑप्शन सी वाला ही राइट है, फणीश्वरनाथ रेणु, ठीक है। तो इसे आप अच्छे से ठीक कर लें। अगला क्वेश्चन है हमारा छठा, दीप जलें शंख बजें, ठीक है। विधा पूछी जा रही है यहाँ पे, इसकी विधा बतानी है आपको। तो यहाँ पर रेखा चित्र है, ललित निबंध है, यात्रा वृत्तांत और संस्मरण, ठीक है। तो इसकी जो विधा है वो संस्मरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन क्रमांक सात देखेंगे सीधे। यहाँ पे कह रहा है इंदुमती कहानी के लेखक हैं, ठीक है। तो वृंदावन लाल और किशोरी लाल गोस्वामी और अज्ञेय। तो यहाँ पे जो है किशोरी लाल गोस्वामी जी हैं, ऑप्शन बी वाला बिल्कुल राइट है, ठीक है। लेकिन ऑप्शन डी नीचे प्रेमचंद भी दिया हुआ था, ठीक है।
उसके बाद द्विवेदी युग के लेखक पूछ रहा है यहाँ पे, तो सदरलाल मिश्रा, मोहन राकेश, सरदार पूर्ण सिंह और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही, सरदार पूर्ण सिंह वाला, ठीक है। और बाकी ये दोनों हैं रॉन्ग और नीचे वाला भी है रॉन्ग, ठीक है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन क्रमांक नौ है, भारत की एकता के लेखक हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हरिशंकर परसाई, वासुदेव शरण और प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी वाला बिल्कुल राइट है, वासुदेव शरण वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन क्रमांक दस, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित साहित्य जिसका नाम था सहचर, किस विधा की रचना है? तो यहाँ पे विधा पूछ रहा है, ठीक है। तो निबंध, आलोचना, उपन्यास, संस्मरण, तो इसमें से हमारा ऑप्शन बी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, आलोचना वाला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कला और संस्कृति के लेखक हैं, तो यहाँ पर चार लेखक के नाम दिए हैं ये वाले, ठीक है। तो इनमें से दिया है पहला Vasudev Sharan Agarwal, doctor A J P Abdul Kalam, Kanhaiyalal Prabhakar और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इसमें हमारा जो है क्वेश्चन क्रमांक ए वाला ही सही होगा इसका, ठीक है। क्वेश्चन क्रमांक ग्यारह का ऑप्शन ए वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है। उसके बाद देखेंगे बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है? तो यहाँ पे विधा पूछ रहा है, ठीक है। तो निबंध, उपन्यास, रेखाचित्र, आत्मकथा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्रमांक ये बारह है, इसमें हमारा बी वाला बिल्कुल सही है, उपन्यास, ठीक है। तो उपन्यास पर टिक करिए, बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है, ठीक है। तो ये उपन्यास है एक। अगला हमारा क्वेश्चन क्रमांक तेरह, यहाँ पे कह रहा है ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि प्रमुख कवि हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ है तुलसीदास, सूरदास और नंददास, कबीरदास। तो यहाँ पर ऑप्शन डी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, कबीर वाला, ठीक है। तो आप डी पर लॉक कर दें। अगला है हमारा कौन सा ग्रंथ भक्ति काल का है, ठीक है। तो पृथ्वीराज रासो, साकेत और कामायनी, और इसके नीचे एक और दिया है विनय पत्रिका, ठीक है। तो यहाँ पर भक्ति काल का पूछ रहा था, तो इसमें हमारा विनय पत्रिका है भक्ति काल से संबंधित है ना, तो ऑप्शन डी को लॉक कर दें, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन क्रमांक पंद्रह देखेंगे सीधे, अष्टछाप के कवियों का भक्ति काल की किस शाखा से है, ठीक है। संबंध पूछ रहा है यहाँ पे, अष्टकाल के कवियों का संबंध भक्ति काल की किस शाखा से है। तो यहाँ पे दिया हुआ है ज्ञानाश्रयी शाखा, प्रेमसाई और कृष्ण भक्ति और राम भक्ति। तो यहाँ पर अष्टछाप जो हैं कृष्ण भक्ति शाखा से अंतर्गत आते हैं, यानी कि संबंध रखने वाले हैं।
यहाँ पर संबंध पूछ रहा था, ठीक है। तो अष्टछाप के कवियों का संबंध भक्ति काल की किस शाखा से है? कृष्ण भक्ति शाखा से, ठीक है। क्वेश्चन क्रमांक सोलह देखेंगे सीधे। यहाँ पे कह रहा तार सप्तक का प्रकाशन हुआ। यहाँ पर सन दी हुई है उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ पचास और उन्नीस सौ इकतीस। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो है बी वाला बिल्कुल राइट है, उन्नीस सौ तैंतालीस वाला, ठीक है। ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण भी है, तो इसे अच्छे से तैयार करके ही जाएं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन क्रमांक सत्रह, मैथिली शरण गुप्त का प्रथम काव्य संग्रह है अनघ, उसके बाद भारत भारती, पंचवटी और सिंध राज्य, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो है बी वाला ही सही है, भारत भारती, ठीक है। क्वेश्चन क्रमांक अठारह, कौन सा कवि रीतिकाल का है? तो यहाँ पे है जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, मलूक दास और बिहारी, ठीक है। तो इसमें हमारा ऑप्शन डी वाला ही बिल्कुल राइट है, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, क्वेश्चन क्रमांक उन्नीस, कामायनी महाकाव्य में सर्गों की संख्या है। तो यहाँ नौ, बारह, पंद्रह और सत्रह दिए हुए हैं, तो इसमें हमारा ऑप्शन सी वाला राइट है, यानी कि पंद्रह। कामायनी में सर्गों की संख्या पंद्रह है। उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन क्रमांक सीधे बीस, सुमित्रानंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार उनकी किस रचना पर मिला? तो यहाँ पे रचना शब्द है, ठीक है। तो यहाँ पे लोकायन, युगांत, कला और बूढ़ा चांद, चिदम्बरा। तो ऑप्शन डी वाला बिल्कुल राइट है, उन्हें चिदम्बरा उनकी रचना है, उस पर उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, योगवादी काव्यधारा के जनक हैं अज्ञेय, दिनकर, निराला जी, धूमिल। तो इसमें से हमारा ऑप्शन जो है ए वाला बिल्कुल राइट है, अज्ञेय जी, ठीक है। अब क्वेश्चन क्रमांक सीधे बाईस देखेंगे, यहाँ पे दे रहा है तीसरा सप्तक का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? तो सन पूछ रहा है यहाँ पे, तो उन्नीस सौ उनसठ दिया है, उसके बाद चौवन, उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ सत्तावन। तो इसमें ऑप्शन ए वाला बिल्कुल राइट है, ठीक है। क्वेश्चन क्रमांक तेईस देखेंगे, यहाँ पे दिया है रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला कुरुक्षेत्र पर, रश्मि, उर्वशी, हुंकार, ठीक है। तो यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट है, उर्वशी उनकी रचना थी, उस पर उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। क्वेश्चन क्रमांक चौबीस में दिया हुआ है काला और बूढ़ा चांद पर सुमित्रानंद पंत को पुरस्कार मिला, कौन सा पुरस्कार मिला? तो यहाँ पर साहित्य और ज्ञानपीठ या मंगल प्रसाद या सोवियत लैंड नेहरू, ठीक है। तो यहाँ पर ए वाला है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ठीक है। उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन क्रमांक पच्चीस, जिसमें दिया है हिंदी साहित्य के किस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है? तो यहाँ स्वर्ण युग की बात हो रही है, आदिकाल, भक्ति काल और यहाँ पर रीतिकाल, आधुनिक काल दिए हुए हैं। तो इसमें से स्वर्ण काल हम भक्ति काल को कहते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे तो ये सारे इंपॉर्टेंट हम करवा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया है किस कवि को क्वेश्चन क्रमांक छब्बीस है, यहाँ पे दिया है किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला? रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रानंद पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। ठीक है, तो ये छब्बीस में हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद जी को कोई ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला। सत्ताईस, इसमें लिखा हरी घास पर क्षण भर कृति निम्नलिखित में से किसकी है? तो क्वेश्चन क्रमांक सत्ताईस पे दिया है भवानी प्रसाद मिश्र, और उसके बाद बालकृष्ण शर्मा, नवीन, अज्ञेय, नागार्जुन। तो इसमें ऑप्शन हमारा सी वाला सही है। ठीक है, अज्ञेय जी वाला। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अगले बढ़ते हैं क्वेश्चन क्रमांक अट्ठाईस की तरफ। यहाँ पे दिया है कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर जी की नहीं है? हुकार, रस क्या है रसमती, उसके बाद है चित्रधारा, रेणुका। ठीक है, तो इसमें हमारा ऑप्शन बी है रश्मि रथी। ठीक है, ये रामधारी सिंह दिनकर जी की नहीं है। और क्वेश्चन क्रमांक उनतीस पे दिया है नई कविता युग की रचना है। तो यहाँ पे यमा, खुशबू के शिलालेख और प्रलय सर्जन और पूर्वा। ठीक है, तो उनतीस में हमारा खुशबू के शिलालेख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला है हमारा क्वेश्चन क्रमांक तीस यानी कि लास्ट, इसमें दिया है विनय पत्रिका किस काल की रचना है? तो विनय पत्रिका जो है यहाँ पे ऑप्शन दिया है ए में आदिकाल, भक्ति काल और रीतकाल और आधुनिक काल। तो इसमें हमारा ऑप्शन जो है भक्ति काल वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो इसमें हमने महत्वपूर्ण तीस क्वेश्चन देखे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thanks watching for video.